दोस्तों कैसे हो, क्या हाल चाल है? तो comparison करना हमारे चैनल की परंपरा, प्रतिष्ठा और अनुशासन है, फिर चाहे वो मोबाइल का comparison हो या फिर processor का। और उसी परंपरा को कंटिन्यू करते हुए आज हम कंपेयर करेंगे चार processor को। और ये चारों processor ऐसा वैसा नहीं है, मतलब अपने आप में बहुत ज्यादा पावरफुल है, लेकिन जब इनका comparison इनके जैसे तगड़े processor के साथ होता है तो भाई देखते ही कितना टिक पाते हैं उनके सामने। तो ये चार processor है कौन से? तो सबसे पहला snapdragon 7 plus gen 2, उसके बाद है Dimensity 8200, फिर है snapdragon 8 Gen 1 और फिर snapdragon 870। तो सबसे पहले इनके स्पेक की बात करें तो इसमें snapdragon 870 इकलौता processor 7 nm का है, वरना बाकी तीन processor 4 nm के, तो बैटरी अच्छी खासी बचाएंगे। और उसके बाद लॉन्च डेट की बात करें तो 7 plus Gen 2 मई 2023 का है और Dimensity 8200 दिसंबर 2022 का है और snapdragon 870 जनवरी 2021 और 8 Gen 1 दिसंबर 2021 का है। इसके बाद एंटूटू स्कोर की बात करें तो snapdragon 870 7,40,000 से ज्यादा एंटूटू स्कोर करता है, 8200 8,30,000 से ज्यादा। लेकिन भाई 7 plus Gen 2 और 8 Gen 1 का क्या ही कहना, 10 लाख 11 लाख एंटूटू स्कोर है भाई इनका। और चारों processor LPDDR5 RAM UFS 3.1 की स्टोरेज को सपोर्ट करते। तो जो snapdragon 870 उसमें आपको Adreno 650 GPU मिलता है, जिसकी वजह से आप 60 FPS में गेमिंग कर सकते हो। और जो Dimensity 8200 है उसमें आपको Mali G610 MP6 GPU मिलता है। और जो 7 plus Gen 2 है उसमें आपको Adreno 725 GPU मिलता है और 8 Gen 1 में आपको Adreno 730 GPU मिलता है। तो snapdragon 870 में आप 60 FPS में गेमिंग कर सकते हो, लेकिन बाकी तीन processor में आप 90 FPS में बड़ी आसानी से गेमिंग कर सकते हो। अब इसके बाद दो और इंपॉर्टेंट चीजें रह जाती है, वो है कैमरा और रिकॉर्डिंग और प्लेबैक का सपोर्ट। तो जो 7 plus Gen 2 है और जो Dimensity 8200 है उसमें आपको 4K का सपोर्ट मिलता है, मतलब 4K में रिकॉर्ड कर सकते हो और 4K playback का सपोर्ट मिलता है। उसके बाद जो 8070 और 8 Gen 1 है उसमें आपको 8K का सपोर्ट मिलता है। और जो Dimensity 8200 है उसमें आपको 320 मेगापिक्सल के सिंगल कैमरा का सपोर्ट मिलता है और बाकी तीन processor में आपको 200 मेगापिक्सल के सिंगल कैमरा को सपोर्ट दिया है। अब ये तो इनके स्पेक की बात हो गई। अब आते हैं भाई comparison के ऊपर कि इन चारों में से सबसे तगड़ा कौन सा है। अब वैसे तो हमारा मेन comparison रहेगा 7 plus Gen 2 के साथ बाकी processor का, लेकिन मैं लास्ट में रैंक बता दूंगा कि भाई फोर्थ नंबर पे कौन है और फर्स्ट नंबर पे कौन आता है। तो comparison स्टार्ट करते हैं Snapdragon 7 plus Gen 2 versus Snapdragon 870 से। तो CPU, GPU, single core, multi core या फिर बैटरी हो, हर मामले में 7 plus Gen 2 870 से बहुत ज्यादा बेटर है, मतलब ये वन साइड मैच हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट comparison है 7 plus Gen 2 versus Dimensity 8200, जो कि 30,000 के नीचे भाई बहुत मतलब इनकी तगड़ी फाइट चलती है, क्योंकि दोनों के साथ काफी अच्छे फोन आते हैं, iQOO Neo 7 हो या फिर Poco F5 हो, तो इनका तो भाई comparison बनता है। तो देखो CPU GPU के मामले में 7 plus Gen 2 आगे है, मतलब आप गेमिंग वगैरह अच्छी कर पाओगे 7 plus Gen 2 के साथ और बाकी सारे काम भी अच्छे से हो जाते हैं अगर मल्टीटास्किंग वगैरह करते हैं, क्योंकि सिंगल कोर मल्टी कोर उसका काफी अच्छा है 7 plus Gen 2 का। और ये मैंने प्रैक्टिकली भी देखा है बहुत सारे रिव्यूज में कि Dimensity 8200 से 7 Plus Gen 2 अच्छा है। लेकिन बैटरी के मामले में ना दोनों इक्वल रह जाते हैं, क्योंकि दोनों 4 एन एम के, तो आपको ऑलमोस्ट सेम ही बैकअप मिलने वाला है। अब वो थोड़ा फोन के ऊपर रहेगा कि भाई वो कितना ऑप्टिमाइज है उस प्रोसेसर के साथ। तो यहाँ पर भी 7 Plus Gen 2 आगे निकल कर जाता है 8200 से। इसके बाद है भाई लास्ट तगड़ा comparison 7 plus gen 2 versus 8 Gen 1। 8 Gen 1 एक फ्लैगशिप प्रोसेसर है भाई स्नैपड्रैगन की तरफ से। तो इनमें अगर कंपेयर करें तो सीपीयू में 7 Plus Gen 2 आगे है, लेकिन जीपीयू के मामले में दोनों सेम है। बैटरी के मामले में 7 Plus Gen 2 आगे है, वैसे भी दोनों 4 एन एम के, लेकिन फिर भी 7 Plus Gen 2 में आपको अच्छी बैटरी एफिशिएंसी मिलती है और सिंगल कोर मल्टी कोर के मामले में 7 Plus Gen 2 आगे है। अब उनमें इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है कि आप बोलोगे कि 7 Plus Gen 2 बहुत ज़्यादा आगे होगा, तो ऐसा नहीं है। तो दोनों ऑलमोस्ट सेम ही है, मतलब थोड़ा बहुत 7 Plus Gen 2 कुछ कुछ मामलों में आगे होगा। अब ये तो कंपैरिजन हो गया, लेकिन भाई फोर्थ नंबर पे कौन आता है और फर्स्ट नंबर पे कौन आता है उसकी बात करें तो फोर्थ नंबर पे आएगा 870, फिर 3 नंबर पे 8200 और 2 नंबर और 1 नंबर पे थोड़ा मतलब ऐसे क्लैश हो जाता है। मतलब 7 Plus Gen 2 या फिर 8 Gen 1 ये काफी सिमिलर टाइप के प्रोसेसर लगते हैं मुझे, लेकिन फिर भी 7 Plus Gen 2 को चलो भाई उसको दे देते हैं एक नंबर की पोजीशन, लेकिन 8 Gen 1 भी भाई बहुत तगड़ा प्रोसेसर है। तो ये था कंपैरिजन, होपफुली आपको कुछ मतलब थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली हो और जो कि आपके फायदे की हो। और 7 Plus Gen 2 किस फोन में आता है पता नहीं है कुछ लोगों को, तो पोको एफ फाइव में आता है जो 30,000 के नीचे मिलता है। होपफुली और भी फोन आए इस प्रोसेसर के साथ। बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।